स्वागत है स्टूडेंट्स। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन है कि wheel comprises of a ring of radius R and mass M. देखो ये पूरा क्या है, ये एक रिंग है जिसका mass m है और इस रिंग का radius R है। अब बोला कि इस रिंग में तीन spokes लगा हुआ है, एक स्पोक, दो स्पोक, तीन स्पोक। इन तीनों spokes का mass m करके है, m करके है, और radius तो आर ही होगा या लेंथ आर ही होगा। तो moment of inertia of the wheel about its axis, तो ये जो axis है ऐसे axis है, मतलब ये रिंग है और axis ऐसे जा रहा है, ऐसे ऐसे जा रहा है axis ऐसे। तो इसके अबाउट बोला है कि what is the moment of inertia. तो पहले एक रिंग बना लेते हैं। तो ये रिंग है, अब ये जो रिंग होता है इसका axis मान लो यहाँ पे है, mass इसका m है, radius r है। तो तुमको भी पता है कि इसका moment of inertia हो जाएगा एम आर स्क्वायर रिंग का, ठीक। अब इसके साथ मेरे पास तीन spokes है, एक स्पोक ऐसे लगा हुआ है, ये एक तरह का रॉड होगा और axis यहाँ पे बनेगा क्योंकि मेरे को रिंग के axis के अबाउट moment of inertia चाहिए था। दूसरा स्पोक ऐसे लगा हुआ है और इसका भी axis यहाँ पे बनेगा क्योंकि यही रिंग का सेंटर है। और तीसरा स्पोक ऐसे लगा हुआ है, इसका भी axis of rotation यही बनेगा क्योंकि यही सेंटर ऑफ रिंग है। इसका रे-, radius r है, mass m है, इसका भी लेंथ आर है, mass m है, इसका भी लेंथ आर है, mass m है। तो इन तीनों का एंड्स के अबाउट एक रॉड की तरह से बिहेव करेगा। तो इन तीनों का जो एंड है उसके अबाउट moment of inertia कितना आ जाएगा, M L square by three, और तीन है तो इंटू तीन। तो ये मान लो आई टू हो गया और ये हो गया I one, ये हो जाएगा एम एल स्क्वायर। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि जो टोटल moment of inertia होगा रिंग और स्पोक दोनों का मिला के वो I one plus I two हो जाएगा। I one का वैल्यू कितना था एम आर स्क्वायर और आई टू का वैल्यू कितना एम एल स्क्वायर। तो एल की लेंथ है ना, लेंथ radius के बराबर है, तो एल की जगह आर लिख सकते हैं। यहाँ से एम कॉमन आ जाएगा, आ, ये आर स्क्वायर कॉमन आ जाएगा, सो I equal to हो जाएगा M plus M into capital R square, ठीक है। तो इस हिसाब से ऑप्शन नंबर बी सही होना चाहिए। तो उम्मीद है तुमको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। इजी तरीका बताने का प्रयास किए। Thank you so much for watching.